शारदीय Navratri शुरू होने से पहले घर से निकाल दे ये नौ चीजें वरना हो जाओगे कंगाल। शारदीय Navratri का प्रारंभ पितृपक्ष के समापन के बाद यानी आश्विन अमावस्या के बाद ही होता है। आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को कलश स्थापना के साथ शारदीय Navratri का शुभारंभ होता है। यह Navratri शरद ऋतु में आती है, इसलिए इसे शारदीय Navratri कहते हैं। एक Navratri चैत्र माह में आती है, उसे चैत्र Navratri के नाम से जानते हैं। इन दो Navratri के अलावा दो गुप्त Navratri भी होती हैं। शारदीय Navratri के नौ दिनों में मां दुर्गा के नौ स्वरूपों की विधि विधान से पूजा करते हैं। भक्त उनके आशीर्वाद के लिए व्रत रखते हैं। Navratri में देवी मां के नौ अलग अलग रूपों की पूजा की जाती है और उनसे अलग अलग वरदान मांगे जाते हैं। Navratri का पर्व बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक भी माना जाता है। देवी मां महिषासुर जैसे राक्षसों का वध करके बुराई का नाश करती है। इस दौरान लोग अपने जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने का संकल्प लेते हैं। पंचांग के अनुसार इस वर्ष आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि की शुरुआत 3 अक्टूबर को रात बारह बजकर अठारह मिनट बजे से होगी और इसका समापन 4 अक्टूबर को रात दो बजकर अट्ठावन मिनट बजे होगा। ऐसे में शारदीय Navratri का शुभारंभ 3 अक्टूबर से होगा। Navratri एक पवित्र पर्व है और इस दौरान घर की साफ सफाई और नकारात्मक ऊर्जा को दूर करना अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। मान्यता है कि घर से नकारात्मक वस्तुएं हटाने से मां दुर्गा की कृपा प्राप्त होती है। घर में इस्तेमाल न होने वाली चीजें नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करती हैं, जो घर में क्लेश और परेशानियां ला सकती हैं। इन चीजों को हटाने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बढ़ता है। कुछ मान्यताओं के अनुसार टूटी हुई मूर्तियां और फटी हुई तस्वीरें रखने से देवी देवताओं के अपमान माना जाता है। इन्हें Navratri से पहले घर से निकाल देना या हटा उचित माना जाता है, जिससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। Navratri के दौरान घर को साफ सुथरा रखना बहुत महत्वपूर्ण होता है। मान्यता है कि साफ सफाई करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और मां दुर्गा की कृपा प्राप्त होती है। प्रिय मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप लोगों पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।
एक मूर्ति या तस्वीर। शारदीय नवरात्र में घर में सकारात्मक माहौल रहना चाहिए। यदि आपके घर में देवी और देवताओं की खंडित मूर्तियां या फोटो हैं, ऐसी मूर्तियां हैं जो कांतिहीन हो चुकी हैं, तो उनको तत्काल घर से बाहर निकाल दें। उनको किसी पीपल या वट वृक्ष के नीचे रख दें या फिर उनको किसी नदी या तालाब में विसर्जित कर दें। ऐसी मूर्तियों की पूजा करने से दोष लगता है और घर में रखने से वास्तु दोष भी उत्पन्न होता है। दो लहसुन और प्याज। शारदीय Navratri के दौरान सात्विक भोजन करने की सलाह दी जाती है और लहसुन और प्याज खाने की भी मनाही होती है, अन्यथा आपको Navratri के दौरान कोई लाभ नहीं मिलता है। ऐसे में कोशिश करें कि घर में लहसुन प्याज न लाएं। इसके साथ ही जो फूल लंबे समय से सूखे हुए हों उन्हें भी Navratri से पहले घर से बाहर निकाल देना चाहिए, क्योंकि इसे शुभ नहीं माना जाता है। तीन जूते चप्पल। शारदीय Navratri से पहले आपको अपने घर से फटे पुराने जूते चप्पल हटा देना चाहिए, अन्यथा ये साधक की प्रगति में बाधा बन सकती हैं। चार टूटी झाड़ू। हिंदू धर्म में झाड़री को लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। अगर घर में टूटी झाड़ू पड़ी हो तो Navratri शुरू होने से पहले घर से बाहर निकाल दें, नहीं लक्ष्मी का अपमान देख मां दुर्गा रुष्ट हो सकती हैं। टूटी झाड़ू घर में रहने से वास्तु दोष भी लगता है और नकारात्मक ऊर्जा आती है। पांच बंद घड़ी। घर के किसी भी कोने में बंद घड़ी पड़ी हो तो उसे Navratri से पहले निकालकर फेंक दें या फिर उसे चालू कर दें। बंद घड़ी से राहु का प्रभाव बढ़ता है, जो माता को पसंद नहीं। बंद घड़ी घर में होने पर माता नाराज हो सकती हैं। छह तुलसी का सूखा पौधा। हिंदू धर्म तुलसी को भी मां लक्ष्मी का प्रतीक बताया गया है। कहते हैं घर में तुलसी का सूखा पौधा रखना अशुभ होता है, इससे भगवान विष्णु नाराज होते हैं। Navratri से पहले तुलसी का सूखा पौधा घर से निकाल दें, तभी घर में माता दुर्गा का आगमन होगा और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। सात कबाड़। घर पर बेकार पड़ा हुआ कबाड़ नकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाता है। इसे नियमित रूप से साफ करना चाहिए। हो सके तो Navratri से पहले घर पर बेकार पड़ा हुआ कबाड़ हटा देना चाहिए। आठ सूखे पड़े फूल। रोज पूजा करते समय भगवान को हम सभी फूल चढ़ाते हैं। यह फूल कुछ दिनों में सूख कर बेकार हो जाता है। ऐसा माना जाता है कि Navratri शुरू होने से पहले इन फूलों को किसी नदी या तालाब में प्रवाहित कर देना चाहिए। शास्त्रों का कहना है कि सूखे फूलों का घर में रहना शुभ नहीं होता। नौ कटी फटी धार्मिक पुस्तक। वास्तुशास्त्र के मुताबिक घर में कटी फटी धार्मिक किताबें नहीं रखनी चाहिए। वास्तव में ऐसी किताबें घर में नकारात्मक ऊर्जा लाती हैं।
अगर कोई धार्मिक किताब फट गई है तो उसे Navratri से पहले बहते जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। दस फटे पुराने कपड़े। कहते हैं कि जिस घर में साफ सफाई पर ध्यान नहीं दिया जाता उस घर के सदस्यों से मां लक्ष्मी नाराज रहती है। ऐसे में घर में रखे फटे पुराने कपड़ों को फेंक देना चाहिए। ऐसे कपड़ों की वजह से घर में नकारात्मकता फैलती है और वास्तु दोष भी पैदा होता है। ग्यारह टूटा हुआ कांच। टूटा हुआ कांच या फिर इससे बनी चीज रखने से घर में नकारात्मक ऊर्जा आकर्षित होती है, जिसके कारण आर्थिक स्थिति कमजोर होने लगती है। इसलिए Navratri शुरू होने से पहले घर से कांच की टूटी हुई चीज निकाल दें। बारह टूटे बर्तन और उपकरण। आपके घर में अनुपयोगी गैस चूल्हा, बेकार बिजली के उपकरण पड़े हों या किचन में टूटे फूटे बर्तन हो तो उनको घर से बाहर कर देना चाहिए। टूटे फूटे बर्तन रखने से दरिद्रता आती है और खराब उपकरण घर में नकारात्मक ऊर्जा को पैदा करते हैं। इससे परिवार के लोगों के विचारों और सेहत पर बुरा असर हो सकता है। तेरह पूजा घर हमारे आवास का अहम हिस्सा है। पूजा घर को साफ सुथरा रखना जरूरी है। इसके लिए आप वहां पर पड़े पुराने कलावे, अशुद्ध फूल, खराब नारियल, टूटा हुआ माला आदि जो भी हो उनको हटा दें। इन सब के कारण दोष उत्पन्न होता है। पूजा में बासी फूल का उपयोग भी वर्जित है। कई बार हम पिछले व्रत और त्योहारों की सामग्री को सही से नहीं रखते और वे धीरे-धीरे खराब हो जाते हैं, इसलिए उनको भी हटा देना जरूरी है। चौदह बेकार खाना। Navratri से पहले घर से खराब खाना और अचार निकाल देना चाहिए क्योंकि इससे मां दुर्गा नाराज हो सकती हैं। Navratri से पहले घर और मंदिर की सफाई करके स्वच्छ भोजन बनाया जाता है। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। जय श्री कृष्णा दोस्तों।